23 अगस्त 2023 शाम के करीब 6:04 पर जब विक्रम लैंडर ने चांद के साउथ पोल पर सक्सेसफुली सॉफ्ट लैंडिंग की, तो भारत देश दुनिया में चांद के साउथ पोल पर लैंड करने वाला पहला देश बन गया।
जी हाँ, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम लैंडर मॉड्यूल।
उस समय मैं लाइव था और मेरी एक्साइटमेंट का कोई भी ठिकाना नहीं था। और क्या आप जानते हैं कि Chandrayaan 3 की सक्सेस पर इसरो से ज्यादा ध्यान अमेरिका का था, क्योंकि इस मिशन के दौरान विक्रम लैंडर मून के साउथ पोल पर जो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करेगा उनके रिजल्ट का सीधा असर नासा के नेक्स्ट क्रूड मिशन आर्टेमिस 3 पर पड़ने वाला है। पर कैसे? आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानेंगे। तो हेलो गाइस, मैं हूं kaushik और चलिए शुरू करते हैं एक और नए एपिसोड को। 56th independence day 15 अगस्त 2003 भारतीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने यह अनाउंस किया कि अब हमारा देश भी साइंस के फील्ड में नई ऊंचाइयों को छूने के लिए तैयार है। और मैं ये बताते हुए खुश हूं कि अब इंडिया जल्द ही साल 2008 तक चंद्रमा पर अपना खुद का स्पेसक्राफ्ट भेजने वाला है।
विज्ञान के क्षेत्र में भारत एक ऊंची उड़ान लेने के लिए तैयार है। मुझे ये बताने में बड़ी खुशी हो रही है कि भारत चंद्रमा पर अपना अंतरिक्ष यान भेजेगा। इसका नाम होगा चंद्रयान प्रथम।
इस प्रोग्राम का नाम चंद्रयान रखा गया, जिसमें चंद्रयान एक संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब है मून क्राफ्ट, यानी कि चंद्रमा का जहाज। इसके 5 साल बाद 22 अक्टूबर 2008 का वो दिन आया जब इंडिया का ये सपना भी पूरा हुआ और इंडिया ने PSLV XL rocket के जरिए चंद्रमा के ऑर्बिट में पहुंचकर इसके पोल्स पर क्रिस्टलाइज फ्रीजिंग वाटर की discovery की। इस मिशन की सक्सेस के 11 साल बाद 22 जुलाई 2019 का वो दिन आया जब इसरो ने चंद्रयान 2 को GSLV Mark 3 rocket के जरिए लॉन्च किया। चंद्रयान 2 के 3 मेन कंपोनेंट्स थे, मून ऑर्बिटर, विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर। पर अनफॉर्चुनेटली 6 सितंबर 2019 को विक्रम के प्रोग्राम में हुई कुछ एरर्स के कारण ये हाई वेलोसिटी में मून सरफेस से कोलिजन के कारण डिस्ट्रॉय हो गया, जिससे पूरे देश को काफी दुख हुआ। और जरा सोच कर देखिए, जिन वैज्ञानिकों और इंजीनियर्स की टीम ने चंद्रयान 2 पर दिन रात काम किया था उनको इससे कितना दुख हुआ होगा। बट इसी सेटबैक के कारण इसरो के वैज्ञानिकों ने और भी मेहनत करते हुए चंद्रयान 2 के सभी फेलियर्स को एनालाइज करके चंद्रयान 3 के साथ एक नया कमबैक किया और केवल 4 साल बाद ही चंद्रयान 3 को लॉन्च के लिए प्रिपेयर किया, जिसका चंद्रयान 2 की तरह सेम ऑब्जेक्टिव था, मून के साउथ पोल पर सेफ लैंडिंग डेमोन्स्ट्रेशन और एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म करने का। इसके बाद 14 जुलाई 2023 को GSLV Mark 3 के साथ इसका सक्सेसफुली लॉन्चिंग हुआ और अर्थ के कई इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमकर इसने फाइनली 5 अगस्त को 164 बाई 18,074 किलोमीटर के लूनार ऑर्बिट में एंट्री ली, जहां से धीरे धीरे इलिप्टिकल ऑर्बिट को सर्कुलर ऑर्बिट करते हुए 100 किलोमीटर के सर्कुलर पोलार लूनार ऑर्बिट में आकर अगस्त 17 को इससे विक्रम लैंडर सेपरेट हुआ, जिसके बाद लैंडर ने डीबूस्टिंग के साथ अपनी वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी को स्लो डाउन किया और फाइनली 23 अगस्त को मून सरफेस पर टच डाउन परफॉर्म किया गया, जहां अब ये दोनों यानी कि विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर एक लूनार डे लाइट पीरियड यानी करीब 14 अर्थ डेज तक ऑपरेशनल रहेंगे और दोनों अपने साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट की मदद से साइंस एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करेंगे। अब अगर चंद्रयान मिशन की थोड़ी डिटेल में जाए तो chandrayaan 3 भी टोटल 3 हिस्सों से मिलकर बनी है, प्रोपल्सन मॉड्यूल, लैंडर और रोवर, जिसमें से प्रोपल्सन मॉड्यूल ही वो हिस्सा है जिसने अर्थ के ऑर्बिट से लैंडर और रोवर को मून की सतह के 100 किलोमीटर क्लोज लूनार ऑर्बिट में पहुंचाया था। अब अगर इसके डिजाइन की बात करें तो ये एक बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर है जिसके एक और लार्ज सोलर पैनल लगे हुए हैं जो उसके पावर सप्लाई को पूरा करता है और इसमें लगी बैटरी को चार्ज करता है। इसके अलावा मॉड्यूल के दूसरे हिस्से में एक लार्ज सिलेंडर जैसा माउंटिंग स्ट्रक्चर लगा है और यही वो हिस्सा है जिससे लैंडर अटैच्ड था। अगर लैंडर की बात करें तो ये इस पूरे मिशन का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा था क्योंकि लैंडर ही चांद की सतह पर उतरा है और साल 2019 में चंद्रयान 2 मिशन के दौरान विक्रम लैंडर ही मून की सतह पर क्रैश हुआ था, क्योंकि उस समय मून लैंडिंग का ज्यादा एक्सपीरियंस ना होने के कारण इसरो के वैज्ञानिकों ने चंद्रयान 2 के लैंडर के प्रोग्राम में लैंडर द्वारा स्पीड ना कंट्रोल कर पाने और 10 डिग्री पर सेकंड के स्लो रोटेशन एटीट्यूड चेंज होने जैसी लिमिटेशंस लगाई हुई थी, जो उसके मून सरफेस पर क्रैश होने का सबसे बड़ा कारण बना। पर देखो, इस बार इसरो ने लैंडिंग के हर फेज में chandrayaan 3 के विक्रम लैंडर को अपने थ्रस्टर्स, एटीट्यूड और स्पीड को मैनेज करने का कंट्रोल दिया हुआ था। इसके अलावा इस बार इसके एटीट्यूड करेक्शन रेंज इंक्रीज करते हुए 25 डिग्री पर सेकेंड कर दी गई। चंद्रयान 2 के डिसअपॉइंटमेंट से इसरो के इतना कुछ सीखने का ही नतीजा है कि इस बार लैंडिंग में हमें किसी भी तरह की कोई भी परेशानी देखने को नहीं मिली। अगर विक्रम लैंडर की बात करें तो ये भी एक बड़ा सा बॉक्स टाइप स्ट्रक्चर है जिसके नीचे लैंडिंग के लिए 4 लैंडिंग लेग्स और 4 लैंडिंग थ्रस्टर्स लगे हुए हैं, जिसमें से हर एक 800 न्यूटन्स की फोर्स जनरेट कर सकता है। एंड एज I said कि विक्रम लैंडर में कई साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स लगे हैं, जैसे कि चेस्ट यानी कि चंद्रा सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट, जिसका काम चांद की सरफेस की थर्मल प्रॉपर्टीज को मेजर करना है। इल्सा यानी कि instrument for lunar seismic activity, जो लैंडिंग साइट के आसपास सिज्मिसिटी को मेजर करेगा। The radio anatomy of moon bound hyper sensitive ionosphere and atmosphere यानी कि रंभा, जो मून के एटमॉस्फेयर की गैसेस और उसमें प्लाज्मा अमाउंट को मेजर करेगा। एंड लास्ट एक पैसिव लेजर रेट्रो रिफ्लेक्टर एरे, जिसे नासा ने इसरो को chandrayaan 3 के लैंडर पर लगाने के लिए दिया था, जो मून की सॉइल कॉम्पोजिशन की स्टडी में काम आएगा। अब दोस्तों फाइनली अपने रोवर की बात करें तो chandrayaan 3 के 26 किलोग्राम वेट वाले इस रोवर में इसरो ने चांद की सतह पर आसानी से घूमते हुए एक्सपेरिमेंट करने के लिए 6 व्हील्स लगाए हुए हैं। लेकिन इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें लगे हुए साइंटिफिक इक्विपमेंट, जो पूरी दुनिया के साइंटिफिक कम्युनिटी के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो प्रज्ञान रोवर में मून सरफेस पर साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने के लिए मेनली दो इंस्ट्रूमेंट्स लगे हैं, alpha particle x-ray spectrometer and laser induced breakdown spectroscope, जो दोनों ही साउथ पोल के लूनार सरफेस के कॉम्पोजिशन और उसमें मौजूद एलिमेंट्स की स्टडी के लिए यूज होने वाले हैं। How Chandrayaan 3 successful moon landing showcases India's space super power status. दोस्तों, Chandrayaan 3 lander के साउथ पोल पर सक्सेसफुली लैंडिंग के बाद अब इंडिया साउथ पोल पर लैंड करने वाला वर्ल्ड का पहला कंट्री बन चुका है, जो अपने आप में एक हिस्टोरिकल बात है, क्योंकि ऐसा करने में अभी तक दुनिया का कोई भी कंट्री सक्सेसफुल नहीं हुआ है, चाहे वो अमेरिका हो, चाइना हो या फिर जापान और रशिया ही क्यों ना हो। इन शॉर्ट, चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंड करके इंडिया ने जो हिस्ट्री क्रिएट किया ना, हमें उस पर प्राउड होना चाहिए, क्योंकि भारत से ज्यादा बजट, एडवांस टेक्नोलॉजी होने के बावजूद भी दुनिया के सबसे डेवलप्ड देश ऐसा करने में नाकामयाब रहे। इस लैंडिंग के साथ इंडिया ने अपने लिए एक और खिताब हासिल किया है और वो है यूएस, रशिया एंड चाइना के बाद चांद की सतह पर लैंड करने वाला फोर्थ कंट्री बनने का। According to the prestigious Nature journal, India का ये मून मिशन भारत की एक स्ट्रैटेजी का हिस्सा है, जिसमें भारत उन इलाइट ग्रुप ऑफ नेशंस का हिस्सा बनना चाहता है जो मून सरफेसेस पर लॉन्ग टर्म प्रेजेंस रखे। एंड Chandrayaan 3 की सक्सेस इस बात का प्रूफ है कि इंडिया अपने स्ट्रैटेजी में काफी हद तक कामयाब हो चुका है। लेकिन अभी भी मून पर अपनी प्रेजेंस बढ़ाने में भारत के सामने एक चुनौती है और वो है भारत का पड़ोसी देश चाइना, जो मून एंड मार्स पर अपने रोवर और लैंडर सक्सेसफुली उतारकर इस समय space race में भारत से काफी आगे पहुंच चुकी है। Despite Chandrayaan 3 success, why is India behind China in the space race? तो देखो, साल 2016 के बाद से अब तक चाइनाज स्पेस इंडस्ट्री ने स्पेस फील्ड में एक रैपिड प्रोग्रेस और इनोवेशन की है, जिसके जरिए चाइना ने मून से लेकर मार्स तक अपनी प्रेजेंस और टेक्निकल एडवांसमेंट्स को दिखाया है। खास करके 23 जुलाई 2020 में लॉन्च्ड चाइना का तियानवान 1 मिशन, जिसमें चाइनीज नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि CNSA ने तियानवान 1 ऑर्बिटर और जूरोंग रोवर को मार्स पर पहुंचाया था, जहां तियानवान 1 ऑर्बिटर ने मार्स के ऑर्बिट से एटमॉस्फेयर और कॉम्पोजिशन की स्टडी की और रोवर ने मार्स की सरफेस पर सॉइल की स्टडी की। And if you talk about moon, तो भले ही Chandrayaan 3 successfully south pole पर लैंड होकर इतिहास क्यों ना रच चुका हो, लेकिन if we compare India and China space program, then we will find कि अभी भी इंडिया का मून प्रोग्राम चाइना से काफी ज्यादा पीछे छूट चुका है। जैसे कि 7 दिसंबर 2018 में लॉन्च चाइना का चैंगी 4 मिशन, जो भारत के Chandrayaan 3 से काफी ज्यादा मिलता जुलता था, क्योंकि उसमें इन्होंने चंद्रमा के फार साइड पर 3 जनवरी 2019 को ही लैंडिंग परफॉर्म कर ली थी, जो कि सक्सेसफुल रही। एंड चाइना ने इस मिशन में एक रोवर भी भेजा था, जो Chandrayaan 3 के प्रज्ञान रोवर की तरह सेम ऑब्जेक्टिव पर बेस्ड था कि मून की सतह पर घूमते हुए सरफेस और सॉइल को एनालिसिस करना और वाटर की प्रेजेंस का पता लगाना। अब जहां भारत के Chandrayaan 3 के प्रज्ञान रोवर की मून सरफेस पर लाइफ केवल मून के एक दिन यानी कि अर्थ के ऑलमोस्ट 14 दिनों के ही बराबर रखी गई है, वहीं चाइना का चांगी 4 मिशन करीब 3 महीनों के लिए प्लान किया गया था। लेकिन जहां चाइनीज चीजें कुछ ही समय में जवाब दे जाती है, उसके दूसरी तरफ चाइना का ये मून रोवर आज 4 साल 7 महीने गुजर जाने के बावजूद भी अभी भी चांद के सरफेस पर ऑपरेशनल है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि इस मिशन की सक्सेस के बाद चाइना ने 23 नवंबर 2020 को चैंगी 5 नाम का एक नेक्स्ट मिशन लॉन्च किया। इस मिशन की खासियत यह थी कि इस मिशन में केवल लैंडर मून सतह पर उतरने वाला ही नहीं था, बल्कि वहां से मून सॉइल को कलेक्ट करके वापस चाइना तक लेकर आने वाला था। इस मिशन में भी चाइना सक्सेसफुल रहा और 1 दिसंबर 2020 को चाइना ने मून सरफेस से सॉइल सैंपल्स को कलेक्ट किया और 16 दिसंबर 2020 को चाइना इस मिशन के जरिए सॉइल सैंपल को अर्थ पर लाने में कामयाब रहा, जिस पर आज भी रिसर्च जारी है। इसके अलावा भी कुछ समय पहले चाइना ने चंद्रमा की सतह पर साल 2030 तक फर्स्ट चाइनीज एस्ट्रोनॉट को लैंड करने के लिए अपने एक नए मून मिशन को अनाउंस किया है। और इतना ही नहीं बल्कि रिसेंटली 16 जून 2021 में रशियन स्पेस एजेंसी रॉसकॉस्मोस और चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि CNSA ने मिलकर मून के साउथ पोल पर इंटरनेशनल लूनार रिसर्च स्टेशन यानी कि ILRS establish करने की बात कही है। एंड चाइना के अनुसार ये एक परमानेंट ह्यूमन बेस लेबोरेटरी होंगी जहां पर लूनार सरफेस पर एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए जाएंगे। अब यहां पर मैं एक छोटी सी बात आपको क्लियर कर दूं कि चीन के इन मिशंस के बारे में बात करके मैं अपने देश के Chandrayaan 3 की कामयाबी को छोटा नहीं दिखा रहा, बल्कि ये बस एक आईना है जो ये दिखाता है कि अगर हमें भी एक स्पेस superpower बनना है तो अभी हमें और भी कितनी मेहनत करनी होगी। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली यहां पर कंपैरिजन में एक सबसे बड़ी चीज जो है वो है चाइना का स्पेस बजट ऑलमोस्ट 12 बिलियन डॉलर्स का, जो कि इसरो के 1.6 बिलियन डॉलर्स बजट से ऑलमोस्ट 10 गुना है। यानी अगर हमें चाइना से space race में आगे निकलना है तो हमें उसके लिए इसरो के बजट को भी काफी बढ़ाना होगा। और इस कम बजट के कारण ही हम अभी कुछ समय पहले मून के साउथ पोल पर लैंड करके हिस्ट्री क्रिएट करने से चूक सकते थे, क्योंकि जहां इसरो ने Chandrayaan 3 को एक महीने पहले लॉन्च करने के बावजूद भी उसके कम फ्यूल कंजम्पशन के लिए एक लॉन्ग पाथ को चुना, तो वहीं रशिया ने अपने एक्स्ट्रा बजट के चलते luna 25 में एक ऐसे पाथ को चुना जिसने रशिया को केवल 11 से 12 दिन में ही मून के ऑर्बिट में पहुंचा दिया था। और अगर रशिया का luna 25 मिशन फेल ना करता तो शायद आज Chandrayaan 3 मून पर लैंड तो कर जाता, लेकिन मून के साउथ पोल पर फर्स्ट लैंड करके हिस्ट्री क्रिएट करने का खिताब हमारे पास नहीं बल्कि रशिया के पास होता। इन शॉर्ट, अगर हमें स्पेस superpower बनना है तो सबसे इंपॉर्टेंटली हमें पहले इसरो के बजट को बढ़ाना होगा, तभी हम दुनिया की दूसरी स्पेस एजेंसी से कंपीट कर सकेंगे और उनसे आगे निकल सकेंगे। अब आखिर में हम बात करते हैं why will the US be closely watching the Chandrayaan 3 experiment results। तो Chandrayaan 3 के लॉन्च से कुछ दिन पहले ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमेरिका में स्टेट विजिट के लिए गए थे, जहां पर यूएसए ने इंडिया के साथ स्पेस में कोलैबोरेशन बढ़ाने के लिए उसे आर्टेमिस अकॉर्ड्स में शामिल किया। इसके अलावा यहां पर इसरो के Chandrayaan 3 मिशन में साउथ पोल पर Pragyan rover and Vikram lander द्वारा किए जाने वाले एक्सपेरिमेंट रिजल्ट्स को लेकर भी नासा काफी इंटरेस्टेड दिखाई दी, क्योंकि नासा भी साल 2025 में अपने नेक्स्ट क्रूड मिशन में स्पेसक्राफ्ट को मून के अनएक्सप्लोर्ड साउथ पोल पर ही उतारने वाली है, क्योंकि चांद के इस हिस्से में लार्ज अमाउंट में वाटर डिपॉजिट्स होने की पॉसिबिलिटीज है, जिनकी एग्जैक्ट लोकेशन के बारे में हमें Chandrayaan 3 के रोवर एंड लैंडर द्वारा किए जाने वाले एक्सपेरिमेंट में कंफर्मेशन मिल जाएगा। और यही कारण है कि नासा भारत के इस मिशन में इसरो से भी कहीं ज्यादा इंटरेस्टेड है, क्योंकि इसके जरिए नासा आर्टेमिस प्रोग्राम में अपनी लैंडिंग साइट एंड ह्यूमंस के रहने के लिए एक परफेक्ट लोकेशन पर बेस बनाने की लोकेशन को और भी प्रिसाइसली चूज कर पाएगी। वैसे भले ही दुनिया के देशों के लिए इस मिशन को देखने का कुछ अलग पर्सपेक्टिव हो या फिर वर्ल्ड स्टेज पर इस मिशन की अहमियत कुछ भी हो, लेकिन इस बात में कोई भी शक नहीं है कि यह मिशन भारतीयों के लिए बहुत खास है, जिसकी अचीवमेंट को कई सेंचुरीज तक याद रखा जाएगा। वैसे आपका इसके बारे में क्या सोचना है? क्या हम कभी चाइना को space race में हरा पाएंगे? आप अपना जवाब मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताना। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और कुछ नया सीखने को मिला तो इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप नए हो इस चैनल पे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल ऑन कर देना। ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है, लेकिन ऐसा करने पर हमें काफी मोटिवेशन मिलता है आपके लिए नए वीडियोस बनाने। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।